यैं किसान भाई यो को मेरे नमस्कार तो किसान भायो कुल्डर्द एक सान्द में आपका बहुत वुर्यू स्वागत है आधि नंदन है तो खिशान भायो मैं आपको एक ऐसी क्इंस्सें मिलाूगा नियुक अपने कर्दाग के फारब से लक्त कवा किसन वाईओ और चलते एंदर मिलते हैं फारम के ओना से नमस्कार जी मेरा नाम सुनील कुमार है ठीक है जी और मेरा फार्म पड़ता है किनोडी मिल के पास यह मेरे जिले में आता है सुगर फैक्टरी में रोड पी मेरे फार्म करते हुए कितने दिन हो चुक है यह मुझे हुए डेड़ साल जी तो सजी कितने जानवार से स्टार्ट किया आपने फार्म सर भ्या मैं लेकर आए था शुरुवाद में तीस मां गिल्ट्स लेकर आए था और तीस बच्चे लेकर तो आप करेंड में आपके पास कितने जानवार है मेरे पास में 400 प्लस जानवार हैंगे तो सर जी एक वर अपने फार्म के विजिक करवाई है यह मादा है दूसरे के जी यह अभी बच्चों से अटाई है और इसमें यह 20 है हाँ अभी 20 मादा अटाई थी दूसे तो यह बच्चे अपने 50 दिन के बच्चे होए तो इसका के बिल साइज के यह वी 20 बाई 20 का इसमें हमारे सो बच्चे तक अराम से आजके इसमें यह अवी हमारे अस्ती बच्चे है यह अभी इन जो मादा बैना बताई थी उन्हीं सो दूद से अटाए थे कुछ जो बच्चे कम है वह मैं आपको आगे बताता हूँ चलो आप ऊगे हमारे पास जगे कम疫 में तो इसलिए हम यह मतलएक दूदो मादा एक साथ कर देतें बच्चे जोन दू मादा जो माला हैं और इनके बच्चे इसका ऐसी है पंद्रा हूत तो इसकी आठ फुट का एरिया अंदर का है साथ फुट का बाहर है ठीक है यह थोड़े बच्चे हैं जक्मी टाइप के इन आपस में बच्चों ने लड़के कान काट दिये तो यह अलग निकाल दिया अब तो यह अब यह बच्चे दिया करीवन मेरे ख्याल में चारत मेने पलस हैं पर इनको कान कटने के वज़े से इनको दिक्कत बंडी तो अब तो इनको काफी हराम है अब तो ठीक हो चुगा अब तो बहुत काफी ग्रोध आचके ने कि एक यह मादा है यह अभी भी आई यह बच्चे होगे अपने साड़े तीन मेन ने तो दो चार दिन उपर ही हो चुगे यह इसमें मिक्स है भी अभी खसी नहीं कराएं इसमें कुछ बच्चे भी हैं जो खसी नहीं कराएं दो मादा इसमें यह कभी होगी मेरे खाहिन को कम से कम भी हो गए बीच दिन के आसपास एक बीच दिन को जादा हो गए एक बीच दिन से कम हो कि दिन के बच्चे लागे यह हैं जी कुछ तो 14-15 दिन के हैं कुछ एक 20 दिन के हो गए यानिके जो दो मादा भी आदियां तीन-चार दिन बाद ना दो मादा को जटता गरतें जगह कमोनी को ज़िए इन्होंने बच्ची दिये थे एक नह नो दिये थे एक ना आठ दिये टीन मादा इसमें इनके जो बच्चे इनको लिया करेवन एक महर तो जो बच्चे इनके सेनियर ते यानिके आट किलो सोफ पर थे विए बच्चे हमने इनने से सब आठा दिया वो इसलिए यह जया दीए ताकि नबत दूद निको दूद बच्चे इस इनके थोड़े से बच्चे रहे हैं मेरे ख्याल में यह भी करेबन 6-7-7-7-8-8 किलो के आस-पास के जा रहे हैं यह भी हटने वाले हैं अभी दो-4 दिन और पीलेंगा उसके बाद मटा निकासी का है और जी इसमें अपनी मच्छी पड़ी है मंगूर बीज पड देते हैं अपना बस है कि यह सब्सक्राइब हाजी एक सिकोर्टी के लिए है एक हमारे पीचे-पीचे आ रही है एक यह रही है कि दो सिकोर्टी गाड़ेंगे जी रात के दिन में रहते हैं दिन में राम करते हैं रात को अपना इनका जो काम है वो करते हैं फिर हुआ है यह पर है तो पमप्लीट यह वह गद आविस साथ मोगा नींगे हैं लो था दिए बाधा साइज उसका यह ई अधि अधीआ अधर साथ था가ड आट वायति पुटक्ड कि यह आप अंदर भी देख सकते हो इतना ही मतलब कि इस से डबल अंदर है बाहर कम है यह उपर सिल्ली यह मतलब के गर्मियों में वो रहता है हाँ कि यह टोटल शे मैंने के ऊचे हैं यह यह अची बच्चे हैं इसके बच्चों की बच्च जो भी है आपके आगे अब बड़ा चड़ा के तो बोलना नहीं आपको जो भी है यह देखो कि अच्छ जितना बड़ा रूम यह है इतना ही बड़ा रूम यह दोनों सेम हैं यह तर गितने दिन के बच्चे अच्छ यह ओगेजी करीब हन अपने चार मैंने क्या स्वाट जिल अब बच्चा स्यातान होता है जिस बच्चे के मुझ खूल लग गया ना उसकी आदत नही आए बिल्कुल पिकशी अब कर दूए बच्ची बैसाफ जैसे भी आपको आगे है कर दो अधिए यह ब्रण नेटर भी लगाए है तो अमर्जन्येटर है हाँ अमर्जन्येटर अधिए अधिए तो यह अमर्जन्येटर लाइट होती है वह जलती है वैसे हमारा इनवेटर सिस्टम सब चीज लग रही है थो यह थेड़ भी बना हंव जो बच्चे होते हैं अपने 20 कम अधियू का इस्टार बनाते हैं तो यह क्या है यह किनकी है मक्का है और मिल्रमिक्टर होते हैं जैसे की पड़े इधर और जी जो भी अपना दालते हैं वह हमारा लग है यह अपना दवाई वगया रहे हैं इनकी है कि यह इनको दे रखा है इसमें हमारी चक्की लग रही है जो चक्की है अपना जो कि यो सिष्टम है अपना सोलर पैनल का हो या वैसा हो यह अपना सिष्टम में पूर जी जी इसकी कैपिस्टी गंटे में डेड़ कुंटल निकाल के बार फ्यंगती दढ़िया को यह जी और वाम इस था ये एक फ्यंडें टेंड यह गंटे में डेड़ कुंटल दढ़िया निकाल लेती कि मक्का को निकाल लिए जर्डिया को वैसा गहुं वगएर तो पीसेंगे तो जादे निकालती है मखा में थोड़ा टाइम दगता है यह मक्का है कि यह मक्का है ओ कि यह मचा एले मिर कुट्ट्रा है यह और यह उपर भे वह कहते है कभी कभी इनसान को नसीबبة नहीं होती यह кश्मिशंच यह केष मारे पास किसमिश आता है कि तो यह खवाते हैं किसमिस का वैस्टेज और अपनी खुद की फीड वह मिक्स करके वह डालते हैं चोटे बच्चे को श्टार्टर देते हैं और जो बड़े बच्चे हैं उनको अपना खुद का बना कर वह डालते हैं जो प्रस हमारे पास जो मैंने दिखाया था वह जो सब्सक्राइब को डलता है अब तक मैंने आपको बता रहा हूं मैंने तीस बच्चे लेकर आया था मैंने डेड़ साल हुए मुझे फारम करेंगो जुट बोलने की अपनी आदत नहीं जो बाते सच है तो सच है मैंने करीबन भिया इस सबस्सक्राइब तक अपना डेड़ साल में 10 लांक रोपे का माल भेका है अब अब भाई जी यह तो कहनी सकता लोगडाउन लग रहा है कितने का होगा कितने का नहीं होगा पर मेरे पास मैं हाँ लगभग अनजादा मेरे पास में कम से कम भी मानिके चले जा अगर मंदे से मंदा मानिके चले आप पच्छीश भीस लांक से तो कम नहीं है मेरे पास में चार सो प्लस जानवर मैंने रेंट पे इसलिए ले रखा है अगर माने जाए कि कोई भाई बोलता है कहले कि वही चार पांस लांक रूपर लग जाते हैं ट्रेंजिक्शन में मुझे तो लगता नहीं जितना चार भीगे का मेरा फारम है मैं अब भी सोच रहा हू जो कोई नया किसान है इसके लिए कैसा बिजिनिस तो अच्छा है कोई गलत नहीं है पर सबसे बड़ी बात है अगर कोई भाई करना चाहता हो मेरी राय तो यह है अपना खुद का ना बनाक है अगर उस भाई को रेंट पे मिल जाए ना तो सबसे अच्छी बात है क्योंकि स प्चीस लाग रुपे इसको बनाने में लगाएंगे और 20-25 रुपे बनाने में ना लगा करें रेंट फे फारम ले ठीकिए जो भी नफा नुकसान होना का होगा उसमें ही पता चल जाएगा बंदे को पहले ही बीस पच्छीस लाग तो परस हम उसमें लगाएंगे अपनी उसमें क्या है जमीन में लगाएंगे बनाने में और दस पंद्रा त्रेट साल में भी अधिसलांग रुपए मेरे पास में माल है कि वैसे माल तो जाद ही है पर माल में 400 पलस मेरे पास में जानवर हैं तो ब्रहरा मेरे पास मैं फैमली वड़े लेवर हैं आप मसलब फैंबली समीठस के बंदे आ रहे हैं क्योंकि चार सो जानवर है चार अकले बंदा नहीं कर पाईगा क्योंकि एक सबसे बड़ी बात ही रीजन होता है अगर पाणी की टूठी फिटिंग विए भंदा कर भी लेता है अकेले बंदे के बिसके चार से जानवर नहीं है माल पहले तो सबसे पहले धुलाई करो वह करो रासन डालो और दालो तो यह निकिक कई घंटे लगा था अकेला बंदा ठाग भी जाएगा वैसे हाँ यह बात जरूर है लेवर रहती है मैं लेवर के साथ में लगता जरूर हो फिर भी चाहे लेवर कितना ही काम कर लो मुझे संतुष्टी नहीं होती मैं फिर भी अपना चेक करता हूं मेरी याद थे भी सब्सक्राइब अगर अपने खुद रहोगे अगर खुद रहोगे फारं के अंदर तो फ्रोफिट है अगर माले जाये के बैसलो कोई दिकत निमें अगर फारं कोल दिया लेवर रही है तो भैसाव जी एक पैसा नहीं मिल सकता आप कितने भी कैमरे लगा लो कुछ भी लगा लो अपनी देखा वाली तो हर सूरत में करनी पड़ेगी भाई सब आपको जाना पड़ेगा फारम पे भी आप माले जाएंगे कई दिन में निजाते हैं सुबह शाम तो आपको जरूर जाके देखना पड़ेगा अपने जानवर हुआ हुआ है